हलो दोस्तों कैसे हो आप लोग मेरा नाम ने विए और मैं स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटुब चैनल एंडी एक्स प्लैनिन हिंदी में ये कहानी एक एस लड़की के बारे में होती है जिसके अंदर इतनी ज्यादा प्यास होती है जिसे कोई भी बुजार नहीं पा जब मीमी और नील दोनों बार में मिलते हैं दुबारा तब मीमी नील को अपनी और आकरसित करती है मीमी नील को डांस के लिए भी भूचती है लेकि नील मना कर देता है वो कहता है कि मुझे डांस करना नहीं आता है तो ये सुनने के बाद मीमी वहाँ से चली जाती है नील उसे नील को बताता है कि वो मेरी पतनी है तो उससे ज़रा बचके रहना आसकर कहता है कि वो बहुत ज़्यादा खदरनाक होरत है तो तुम उससे दूर रहना वरना वो तुम्हें बरबाद कर देगी तुम मेरा यह हाल देख रहे हो यह उसी नहीं किया है मैं भी पहले तुम्ह की कानी बताने लग जाता है वो बताता है कि कैसे वो दोनों एक दूसरे के प्यार में पड़े और कैसे मीमी ने उसकी जिन्दगी बर्बाद की कैसे उसकी टांगे तोड़ दी और उसे जिन्दगी पर के लिए अपाइज बना दिया तो कानी की सुरुबात करता है वो उसकर न ये सब देखकर मीमी उसे जैलिस फिल करने लग जाती है और वो एक प्राय मर्द के साथ उठकर जाती है और डांस करती है और उसे के साथ सोने चली जाती है ये सब देखकर ओसकर का मीमी के उपर से भरोसा उठने लग जाता है औसकर मीमी को कई वार छोडने की कोशिश करता है लेगिन मीमी आसकर को नहीं छोड़ना चाती वो उसके प्यार में एकदम पूरी तरे सा पागल हो चुकी होती है जैसा आसकर वॉल्डा वह वेशा करने को तियार हो जाती है औसकर और मीमी दोनों एक दूसरे के लिए ऐसे इसक इसकदर प्यास हो जाने में लगए होते हैं कि वो कई मैनों तक एक ही कमरे में बंद रहते हैं ये सब देखकर औसकर को एसास हो जाता है कि ये एक तरह का सोने का पिंजरा है जिसके अंदर ओसकर अब केद हो चुका है और उसे बाहर निकलने का कोई भी रास्ता दिखाई नहीं दे रहा है वह अब मीमी से उप चुका होता है ओसकर को मीमी अब पहले जिते एक खुशूरत नहीं लगती थी वह दूसरी ओरतों के साथ इंजोई करना चाता था लेकिन मीमी ऐसा नहीं चाती थी वह उसके लिए हर उस संबो कोशिश करना चाती थी मीमी का ओसकर के लिए इतना ज़दा प्यार भर जाता है कि वो इसके लिए सोस्ते सोस्ते बहुत ज़दा बिमार पढ़ जाती है और पिलंग पगड़ लेती है ये सब देखकर ओसकर काफी ज़दा डर जाता है वो समझ जाता है कि मीमी अब पागलपन के हद तक गुजरने वाली है ओसकर मीमी से पीछा चुड़ाने के लिए एक प्ल चाहिए कर दो आजाता है वह रोज एक शिकार करता नए लड़की को लाता और उसकी प्यास होजाता और इस तरह है टाइगर मज़े कर रहा होता है अपने जीवन में एक दिन जब मज़े करके बाहर निकल रहा होता है तब उसका एक्सिडेंट हो जाता है जब वो हॉस्पिटल में बढ़ती होता है तो डॉक्टर उसे कहता है कि तुम्हारे दोनों टांगों में हलका सब फैक्चर है और तुम जल्दी त्यार हो जाओगे तब ही वहां पर उसे मिले मीमी आ जाती है मीमी को देकर ओसकर काफी जादा सौक हो हो जाता है मीमी आसकर को घर ले जाती है और उसकी सेवा करती है अब आसकर पूरी तरह से मीमी में पर डिपेंड हो चुगा होता है मीमी को ऑसकर को सताने में बड़ा मज़ा आता है मीमी आसकर के सामने हर दिन एक नए मर्द को घर लाती और उसके साथ अपनी प्यास हो जात वहाँ मीमी पर पूरी तरह से डिपेंडेंट है वहाँ मीमी को बिल्कुल भी मना नहीं कर सकता अगले दिन हम देखते हैं कि नील और मीमी दोनों नियोर्क का सेलिबरेशन मना रहे हैं और एक साथ डांस कर रहे होते हैं ये सब देखकर ओसकर को काफी ज़्यादा जैलियस फि कर लेता है इस्तरे कानी खतम हो जाती है धन्यवाद दोस्तों